अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to my channel, welcome back to another vlog. तो आज का vlog कर रही हूँ बिल्कुल आज का vlog कर रही हूँ बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग स्टार्ट। और क्योंकि <laughs> ईरा जिस दिन ईरा के बाबा घर होते हैं ना, पता नहीं ईरा को क्या होता है, ये ना उठ के बैठ जाते हैं। जिस दिन वो अदालत जाते हैं ना, ये बिल्कुल नहीं उठती, माशाल्लाह सोई रहती है। तो ये आज उठ गई थी। तो फिर क्योंकि मैंने सुबह के टाइम ना, बाबा नहीं है आ जाओ इधर, मैंने सुबह के टाइम जो है ना वो दवाई लेनी होती है, तो फिर मुझे कुछ खाना होता है। वैसे तो मैं केला खा के दवाई ले के ना दोबारा सो जाती हूँ कि मेरी नींद ना खुल जाए इससे पहले कि ये उठ जाए। तो उसके बाद जो है ना फिर लेकिन हसीब घर थे और ये जाग रही थी, तो मैंने कहा चलो ना सुबह सुबह नाश्ता बनवाती हूँ। तो यहाँ मैंने पराठे बनवाए हैं हसीब के लिए, अपने लिए भी पराठा बनवाया है। मैंने अपने लिए जो पराठा बनवाया था वो मैंने मंगवा बनाया था आ, साग वाला पराठा। और रानी बाजी बहुत मज़े का बनाती हैं, लेकिन हसीब ने कहा कि मुझे ऐसा करो, मुझे ऑमलेट बनवा दो और साथ में ना मैं अचार के साथ जो है ना वो खा लूँगा। मैंने कहा चलें ठीक है। तो मैं यहाँ जी अपना खा रही हूँ साग वाला पराठा। और उसके बाद हम लोग सो गए थे। तो जब दोपहर को उठे तो आप यकीन करें ईरा ने इतनी चीज़ें बेड के नीचे फेंकी होती है ना, तो मुझसे तो झुका ही नहीं जाता बिल्कुल भी। तो आपको पता है, वरना मैंने कभी भी ना अपना काम जो है वो किसी से नहीं करवाया करवाया, लेकिन इस मजबूरी में मुझे काम जो है वो करवाना पड़ गया रानी बाजी से। हसीब रानी बाजी को बुला लाया कि ना झाड़ू के ज़रिए ना बेड के नीचे से, सोफ़ों के नीचे से सारा जो गंद है ना वो निकाल दें, क्योंकि बहुत ज़्यादा मतलब आ, मुझे बड़ी उलझन होती थी और हसीब को भी बहुत ज़्यादा उलझन होती थी। तो इसलिए फिर रानी बाजी को बुला के लाए और रानी बाजी जो है वो गंद निकाल रही हैं। बस रानी बाजी ने बेड के नीचे से और सोफ़ों के नीचे से मुझे गंद निकाल दिया था। और उसके बाद जो है मैंने सारे कमरे की जो है दोबारा से सारे कमरे का झाड़ू दिया, वो वाला जो कॉर्नर है वो वाला जो कॉर्नर है उसको सारा सेट किया और उसके बाद पोछा लगाया। इरा भी अभी जो है वो इस तरह जो है वो फिर रही है। इसके बाबा को सर्दी लग रही थी तो वो लेटे हुए थे, तो मैंने कहा चलो मैं सारे कामों से फ्री होके ना अभी इरा को जो है वो मैं रेडी करती हूँ। तो इरा भी इस तरह फिर रही थी। तो सारे काम जो है अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हो गए हैं कंप्लीट। और बस जी अभी मैं करने लगी थी इरा को रेडी। और उसके बाद अभी मैंने इरा को रेडी किया तो एक पैकेज जो है मुझे रिसीव हुआ। मैंने इंस्टाग्राम पे भी जो है वो इसकी की थी। अच्छा, लोगों का दिमाग से करें कि अगर हम किसी चीज़ के बारे में कह देते हैं ना कि ये चीज़ बहुत अच्छी है, तो लोगों को लगता है कि जी शायद ना हमने हमें वो चीज़ पीआर में आई है। नहीं भाई, ये मैंने अपने चार हज़ार छः सौ अस्सी रुपये के ये दोनों सूट जो है इरा के मंगवाए हैं। मुझे बहुत अच्छे लगते हैं बच्चियों के ना इस तरह मॉडर्न मॉडर्न कपड़े, और इंसान कमाता ही बच्चों के लिए, तो बच्चों के बहुत ज़्यादा मुझे अच्छे लगते हैं। तो मुझे मुझे इनकी वेबसाइट मैंने देखी तो पैट पैट की ना चीज़ें जो है ना पाकिस्तान से कपड़े उनके बहुत प्यारे होते हैं, क्यूट होते हैं, लेकिन ना बड़े महंगे मिलते हैं। तो इस पेज पे ना बहुत ज़्यादा अच्छे थे। तो फिर मैंने जी ये वाला एक मंगवाया, हसीब की चॉइस से ये मंगवाया, और अपनी चॉइस से जो है वो मैंने नो अपनी चॉइस से जो है वो मैंने ये वाली मंगवाई इसकी। ये हैं दोनों गर्मियों के, लेकिन मैं सर्दियों में भी इसको पहनाऊंगी कि नीचे लेगिंग्स पहना देता है और हाई नेक्स बना के। और ये जी इसकी छोटी सी टॉप है, टॉप बहुत प्यारी है लेकिन बहुत छोटी है। तो मेरा था कि इसके नीचे क्या करूँगी, कि ना इसके नीचे कोई, वैसे अम्मी ने मुझे कहा था कि ना तुम ऐसा करना कि इसके नीचे ना कुरेशिए का काम करवा लेना, लेकिन हसीब कह रहे थे कि इसके नीचे ना फ़र वाली जो लैस होती है ना वो हम लगा लेंगे। मैंने कहा चलो वो भी ठीक है। तो बस जी अभी मैंने कहा आप लोगों से शेयर कर दूँ, बहुत अच्छा पेज है और कपड़े बहुत क्यूट हैं, बच्चों के भी बच्चियों के भी। तो पेज का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, रेटल एंड रोल के नाम से है और सर्विस बहुत अच्छी है और डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। अगर आप मेरा नाम लेंगे तो आपको और ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये मैंने सोचा आप लोगों से शेयर कर दूँ। और जी ये है जी नेक्स्ट डे का vlog. मैं vlog जो है वो मैं vlog मैं vlog जो है वो बनाती रहती हूँ, लेकिन रोज़ अपलोड नहीं कर सकती इरा की वजह से, टाइम ही नहीं मिलता और अपनी भी तबीयत बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा आप यकीन करें आजकल अजीब रहती है। क्यों रहती है कोई रीज़न नहीं है, लेकिन ना हालत इस तरह माशाल्लाह महीने काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं तो उसकी वजह से। तो यहाँ मैंने बेडशीट चेंज करनी थी, तो मैंने अभी जी बेडशीट जो है वो सारी चेंज की है। और इरा को जो है अभी मैंने इसी तरह गंदे हुलिये में रखा हुआ है, सो के उठती है ना तो इस तरह के कपड़े पहना पहनाए होते हैं मैंने रात को। मुझे ना अच्छा नहीं लगता कि ना आप बच्चियों को टाइट टाइट मतलब बिल्कुल कपड़े पहनाएं, मतलब टाइट्स पहना के सुला दी या जीन्स की पैंट पहना के सुला दी। बच्चों और बच बच्चों और बच्चियों को ना आदत होनी चाहिए कि सुबह मतलब अच्छे कपड़े हों, रात को सोते वक्त बहुत ढीले ढीले से कपड़े हों, ताकि ना बच्चों को आदत रहे। ख़ासकर बेटियों को ख़ास तौर पे ये आदत होनी चाहिए कि बेटियों को आप पकड़ के टाइट्स में सुला रहे हैं, पैंट में सुला रहे हैं, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ जी इरा को मैंने जो है वो शॉवर भी दे दिया था। जिस दिन शॉवर देना होता है ना तो हालत ऐसी है कि ना मैं बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ, क्योंकि गैस होती नहीं है, फिर मुझे इलेक्ट्रिक केटल में पानी गर्म करना पड़ता है, फिर डबल डबल काम हो जाता है। तो ये मैंने इरा को शॉवर दिया था और अभी मैंने इसको इस तरह लिटाया हुआ था, जो इन्वर्टर मैंने चला लिया था ताकि इसको ठंड ना लगे। और ये जो आप दो लोग जो दो क्रीमें देख रहे हैं, अगर आपके हाथ काले हैं या उन पर धब्बे पड़े हुए हैं, हाथों की स्किन जो है वो डल हो गई है, हाइपर पिगमेंटेशन है, मतलब हाथ कहीं से डार्क कहीं से लाइट है, तो ये क्रीम आपके लिए है। ये कौन सी क्रीम है, इसको यूज़ किस तरह करना है, कहाँ से मिलेगी, प्राइस कितनी है, मैंने अपने दूसरे चैनल पे सब कुछ जो है वो शेयर किया है, ये वीडियो शेयर किया है। इस वीडियो के इस vlog के डिस्क्रिप्शन लिंक में डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक डाल दूँगी, तो आप लोग जाके वो वीडियो देख लें। आप यकीन करें एक हफ़्ते के अंदर अंदर आपके हाथ गोरे चिट्टे, हाथों पे दाग धब्बे सब ख़त्म हो जाएंगे। हाथ और पाँव के लिए क्रीम बेस्ट से भी बेस्ट है। और ये जो है ना क्रीम, ये बहुत आसानी से मिल जाती है और कीमत भी कोई इतनी ज़्यादा नहीं है। यूज़ करने का स्पेसिफिक तरीका है। ये मुझे डर्माटोलॉजिस्ट ने ही जो है वो रिकमेंड किया, क्योंकि आपको पता होगा कि मेरे हाथों का हर्षर नशर हुआ हुआ था। तो अब माशाल्लाह मेरे हाथ बहुत बेहतर हो गए, सिर्फ एक हफ़्ता लगाया, बल्कि उसमें से दो दिन मैंने स्किप कर दिया कि मैं मैंने था कि वीडियो बनाऊंगी तो आप लोगों को दिखाऊंगी। तो आप लोग जाके ये वीडियो जो क्रीम कौन सी है, अगर आपके हाथों पे डलनेस है और चाहते हैं कि वाइट हो जाए हाथ और पाँव, तो ये क्रीम आपके लिए है। तो उस चैनल उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, तो आप लोग जाके देख सकते हैं। और यहाँ जी मैं आई थी अम्मी की तरफ, और यहाँ जी मैं अपनी छोटी सी जो है अरिहा उससे बातें कर रही हूँ, और इसको हम लोग प्यार से कहते हैं गीगी। तो ये जी गीगी है, अब ये पैदा नहीं हुई थी ना तो तलहा इसको कहता होता था कि इमरान की जब बेटी पैदा होगी ना मामू की, तो हम उसका नाम रखेंगे गीगी। तो इसका नाम है गीगी।
तो निक नेम है वैसे है माशाल्लाह रीहा। तो मैं इसे बातें कर रही थी और उसके बाद जो है ईरा को मैंने सुला दिया था और अम्मी ने जो है वो मुझे नाश्ता बना दिया और नाश्ते से मैं फ्री हुई तो भाभी ने मुझे ये जो है कटलेट्स बना दिए थे। अच्छा मुझे ना एक वो बहुत आ रहा था, मैसेज आ रहा था और कमेंट भी आ रहा था कि आप सितारा यासीन से जलती हैं, आप सितारा यासीन से जलती हैं। तो देखिए हर कोई अपने नसीबों का रिज़्क़ खा रहा है, कोई किसी से नहीं जलता, मैं किसी से नहीं जलती, ठीक है। और रही सितारा यासीन की बात, तो उन्होंने ख़ुद अल्लाह को जाके ख़ुद अपना जवाब जो है वो देना है। अगर आपका हस्बैंड आपसे पूछे बगैर दूसरी शादी कर रहा है तो आप उस पर केस करवा सकती हैं, ठीक है। ये सितारा यासीन ने सही ड्रामा पकड़ा हुआ है कि नहीं, केस भी नहीं करवाया, वो सारी कवरेज भी ले रही है, क्योंकि उसको पता था अगर वो केस करवा देती है तो उसको जो इतने व्यूज़ मिलने थे, जो वो पंद्रह पंद्रह बीस बीस तीस तीस लाख तीस तीस लाख जो है वो कमा रही है यूट्यूब से, तो वो वो नहीं कमा सकेगी, तो इसलिए उसने वो कोई केस नहीं किया। उसके अलावा भी अभी वो भी वो सिंपैथी ले रही है, ठीक है। और उसका तरीका जो है वो मुझे बुरा लगता है कि मतलब कौसर को भी जो है ना बोलने का मौका मिलना चाहिए, मैं ये कहती हूँ। बाकी हर किसी पे अपनी मर्ज़ी होती है, ठीक हो गया। और सबसे बड़ी बात ये कि ठीक है उसने केस नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, लेकिन अब वो जब माशाल्लाह इतना अच्छा अर्न कर रही है, मतलब वो तीस लाख पंद्रह बीस तीस लाख वो सुकून से महीने का यूट्यूब से कमा रही है। तो अगर आपका हस्बैंड आपको इतना वो मतलब करता है, आपके बच्चों का नहीं कर रहा, आप खुद कर रही हो सब कुछ, तो आप अपने हस्बैंड से अलहदगी ले लो। औरतें अलहदा रहती हैं जिनके पास तो कुछ भी नहीं होता, ये तो माशाल्लाह यूट्यूब से इतना ज़्यादा अच्छा जो है वो अर्न कर रही हैं। बाकी अगर किसी पे हम, हमारे लोगों का क्या है कि अगर हम किसी के बारे में बात कर देते हैं ना तो लोगों को लगता है कि शायद ही हम उससे जेलस हो रहे हैं। जेलस कोई भी किसी से नहीं होता, हर किसी ने अपने नसीबों का रिज़्क़ खाना, कोई किसी के मुंह से निवाला खींच के खा ही नहीं सकता, ठीक है। तो मैं ना किसी से जेलस होती हूँ, ना मुझे किसी से जेलस होने की ज़रूरत है। हाँ मैं ये कहूँगी कि अपने हस्बैंड अगर आपको इतना ही है तो आप उस पर केस भी करवा सकते हो कि इसने मुझसे पूछे बगैर निकाह किया था, ठीक हो गया, इसने मुझसे इजाज़त नहीं ली थी। आपने जब इजाज़त ख़ुद दी है, आपने सब कुछ खुद किया है और आप इतना अच्छा माशाल्लाह अर्न कर रहे हो, तो फिर इस चीज़ को एक्सेप्ट करो। और टाइटल्स की बात हुई कि मैं टाइटल्स क्यों इतने झूठे लगाती हूँ, तो मैं टाइटल्स मेरा नहीं ख्याल कि इतने झूठे लगाती हूँ जितने वो लगाती हैं कि सारी फैमिली यूट्यूब पे आ गई, फर्स्ट वाइफ इज़ प्रेग्नेंट, ये वो। तो ये भी देखा करें, हम लोग ना एक के पीछे पड़ जाए ना तो पड़ ही जाते हैं, और एक को अच्छा बना दे तो बस जी वो अच्छा ही अच्छा है। तो मेरे जो भाई हैं बड़े, उनकी भी सेकंड मैरिज है, ठीक है। पहली जो बीवी थी तो उनसे डिवोर्स ली थी और उसके बाद जो भाई ने सेकंड मैरिज की थी, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि जी वो जो है उठ के आएँ और जो है केस करवा दें। और अगर ऐसा हुआ होता कि हमने पूछा ना होता या कुछ होता तो हम पे भी केस हो सकता था। तो अब वो सितारा जो है वो सिंपैथी ले रही हैं, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। और अगर सितारा के जो फॉलोअर्स हैं वो इस उससे दूर दूर रहें। तो बस जी ये था मेरी एक छोटी सी बात, मैंने कहा आप लोगों से शेयर कर दूं। और यहाँ जी से मैं करवा रही थी ओवन साफ़, क्योंकि मेरा हाथ नहीं जाता। तो तो आज का मेरा vlog इतना सही था, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया तो जाते जाते लाइक कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा आप लोगों को ये vlog कैसा लगा। और जो सितारा यासीन वाली बात की है मैंने, वो मेरी कुछ बहनें इससे एग्री भी करेंगी और बाकी जो अल्लाह ताला उनको सब्र दें कि उनके हस्बैंड ने दूसरी शादी कर ली है तो अल्लाह ताला उनको सब्र दें और वो अपने बच्चों को अच्छे तरीके से पाल सकें, क्योंकि वो माशाल्लाह बहुत अच्छा अर्न कर रही हैं, तो उनको उनके हस्बैंड की ज़रूरत नहीं है। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे ही हसीब को दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।